Reet भर्ती 2016 व 18 के अभ्यर्थियों के document होंगे दोबारा जाँच। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है कि REET भर्ती 2016 और 18 के जो भी अभ्यर्थी थे, जो भी इस भर्ती में ज्वाइन कर चुके हैं, उन सभी के document एक बार फिर जाँच होंगे। इसके लिए पीओ को निर्देशित किया जाएगा। साथ ही प्राथमिक शिक्षा यानी लेवल वन और लेवल टू दोनों अभ्यर्थियों के document होंगे दोबारा जाँच। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने भी इसके बारे में आदेश भी जारी कर दिया है। दोस्तों, पूरी खबर इस बारे में जानेंगे। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मोतीलाल कनौजिया और आप देख रहे हैं Royal Teacher. चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और बताते हैं इस बारे में पूरी जानकारी। और आपको बता दें कि इस बार जो आपको document वेरीफाई करवाने हैं तो ओरिजिनल document 10 सितंबर तक आपको जमा करवाने होंगे। कहाँ जमा करवाने हैं, कैसे करवाने हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें। साथ ही ये भी बता देता हूँ, अगर आपके document फर्जी निकले तो आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज होगी। साथ ही आपको पुलिस का वेरिफिकेशन भी लाना है इसमें, और भी क्या-क्या document है पूरी खबर आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को दबाना न भूलें, क्योंकि इससे मोस्टली बेनिफिट ये रहेगा कि आगे आने वाले हर एजुकेशन संबंधी न्यूज़ आप तक सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुंच जाएगी। चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं REET भर्ती 2016 और 18 की, क्योंकि ये जो न्यूज़ है बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ आई है कि इसकी भर्ती के जो document होंगे दोबारा जांच होंगे। दैनिक भास्कर का ये पेपर है 8 सितंबर 2019 का। यहाँ साफ-साफ अक्षरों में लिखा है कि 10 सितंबर तक ओरिजिनल document जमा कराने होंगे। जी हाँ दोस्तों, ये देख लीजिए, पूरी खबर आपको बताऊंगा तो अंत तक वीडियो को जरूर देखें। ये लिखा है ऊपर, प्राइमरी व मिडिल स्कूलों के लिए फैसला, दूसरे राज्यों के दस्तावेजों पर रहेगी नज़र। आपने अगर अपनी डिग्री कहीं दूसरे राज्य से की है, अगर आपने राजस्थान से नहीं दूसरे किसी स्टेट से की है तो आप पर खतरा मंडरा सकता है। 2016 व 18 में नियुक्त लेवल वन और लेवल टू के शिक्षकों की डिग्री की जांच करेगी सरकार। दोबारा जांच होगी पूरी डिग्री की। और क्या-क्या बताया है इसके बारे में दोनों को ही पूरा बता देता हूं मैं आपको कि इसमें इस बार जो भर्ती हुई थी लेवल वन और टू की, वो पूरे जो अभ्यर्थी थे वो करीबन सत्ताईस हज़ार के करीबन थे प्रदेश भर में। और कई अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने बाहर से डिग्री ले रखी है। बाहर की डिग्री का मतलब साफ है कि वो राजस्थान राज्य से नहीं लेकर दूसरे राज्य से डिग्री लेकर आए थे और document की जांच भी अब दोबारा होगी उनकी। तो क्या है देखिए, पिछली सरकार के समय वर्ष 2016 व 2018 में प्रदेश के 33 जिलों के प्राइमरी व मिडिल स्कूलों में नियुक्त लेवल वन और लेवल टू के शिक्षकों की डिग्री और document की जांच होगी। इन पदों पर चयनित शिक्षकों के दूसरे राज्य की डिग्री एवं शैक्षणिक document की जांच कराई जाएगी। अगर आपने दूसरे राज्य से अपनी डिग्री ले रखी है तो उनकी दोबारा जांच होगी।
इनमें विशेष शिक्षक भी शामिल है। तैतीस जिलों में 2016 व 18 में सत्ताईस हजार से अधिक पदों पर भर्ती हुई थी। बीकानेर शिक्षा निदेशालय प्रारंभिक इस संबंध में सभी डीओ को निर्देश दे दिए हैं। ये देखिए, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि निदेशालय द्वारा भी सभी डीओ को भी निर्देश दे दिए गए हैं कि इनकी जाँच दोबारा करवाई जाए। निदेशालय ने इन दो वर्षों में अनुसूचित और गैर अनुसूचित क्षेत्र में लेवल वन और लेवल टू के विभिन्न पदों पर चयनित शिक्षकों के राजस्थान से बाहर की डिग्री की जाँच करने के लिए पीओ को अधिकृत किया गया है। अब आपकी जो document की जाँच होगी वो अपने पीओ स्तर पे होगी, यानी अब आपका जो पीओ है वो document की दोबारा जाँच करेगा। आपने अभी अभी आपने पढ़ा भी है कि यहाँ साफ साफ अक्षरों में लिखा है, प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर ने इस सभी को डीओ को भी निर्देश दे दिए हैं। अब डीओ निर्देश देगा पीओ को, और तो पीओ अधिकृत है इस document की जाँच के लिए। जिन चयनित शिक्षकों की डिग्री व अन्य document दूसरे राज्यों के संस्थानों द्वारा जारी किए गए हैं, उन्हें संबंधित संस्थाओं से प्रमाणित किया जाना है। अगर आप अपना डिग्री दूसरे राज्य से लेकर आए हैं तो वहां से जाकर आपको दोबारा उसको प्रमाणित करवा कर लाना होगा, अन्यथा आपकी नौकरी पर खतरा मंडरा सकता है। और क्या खबर है इसमें बता देते हैं आपको कि 10 सितंबर तक ओरिजिनल document जमा कराने होंगे। अध्यापक भर्ती 2016 व 2018 में चयनित शिक्षकों के ओरिजिनल document 10 सितंबर तक अनिवार्य रूप से जमा कराने होंगे। साथ ही जिन्होंने चरित्र प्रमाण पत्र जमा नहीं करवाया है, उन्हें भी पुलिस द्वारा जारी प्रमाण पत्र जल्द ही कार्यालय में जमा कराने होंगे। चरित्र प्रमाण पत्र जमा नहीं कराने वालों की सूचना स्थानीय कार्यालय में देनी होगी ताकि नियमानुसार अग्रिम कार्रवाई की जा सके, अन्यथा इसके लिए पीओ जिम्मेदार होंगे। तो पीओ भी अब अधिकृत है document वेरीफाई के लिए, अगर नहीं करते हैं या कोई और प्रॉब्लम आती है तो पीओ खुद जिम्मेदार है इसके बारे में। पुलिस द्वारा जारी प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र के लिए बिना ही संभला दिया पद, यानी पुलिस द्वारा जो चरित्र प्रमाण पत्र वेरीफाई किया जाता है, दिया जाता है, उसके बिना ही आपको ज्वाइनिंग मिल गई है 2016 व 18 के शिक्षकों को। इन नियुक्तियों को लेकर कई ऐसे मामले सामने आए हैं जिनमें संस्था प्रधान ने पुलिस द्वारा जारी प्रमाण पत्र के बिना ही पद संभला दिया। इसके अलावा कई जगह चरित्र प्रमाण पत्र संबंधित कार्यालय स्कूलों में जमा ही नहीं करवाए गए हैं। विभाग के अनुसार वर्ष 2016-18 में 33 जिलों में अलग अलग विषयों के लिए प्राइमरी एवं मिडिल स्कूल शिक्षकों को सीधी भर्ती के लिए वैकेंसी जारी की गई थी। इसमें लेवल वन लेवल टू हिंदी में चार हज़ार नौ सौ, सामाजिक अध्ययन में तीन हज़ार नौ, दो हज़ार नौ सौ, अंग्रेजी में नौ हज़ार चार सौ छियालीस, उर्दू में एक सौ पच्चीस और संस्कृत में छः सौ तेईस पदों के लिए भर्ती नॉन टीएसपी के लिए भर्ती निकाली गई थी। ये तो वापस भर्ती का जो पदों का विवरण था दोबारा दे दिया गया है कि इन पदों पर भर्ती हुई थी। अब इन पदों में जो जो लग गए हैं, जो शिक्षक कार्यरत है, चाहे वो 2016 की भर्ती में लगे हैं, चाहे वो 2018 की भर्ती में लगे हैं, अगर उनकी डिग्री बाहर से है तो उनकी डिग्री की दोबारा जाँच करवाई जाएगी। साथ ही फर्जी यूनिवर्सिटी की जो लिस्ट जारी हो चुकी है, यूजीसी ने इसके बारे में लिस्ट भी जारी कर दी है। यहाँ देखिए साफ लिखा है, यूजीसी ने 30 जून 2016 को फर्जी यूनिवर्सिटी की लिस्ट जारी की थी, जिसमें 22 संस्थानों के नाम थे। वहीं 31 मई 2019 को जारी आदेश में कहा गया कि Indian Institute of Planning and Management IIPM 133 for Qutub extension phase two New Delhi 16 विश्वविद्यालय नहीं है। इसके अतिरिक्त यूजीसी के अधिनियम के तहत डिग्री प्रदान करने का आईआईपीएम को कोई अधिकार नहीं है। यह भी सूचित किया गया है कि यूजीसी के आईआईपीएम को बीबीए, एमबीए, बीसीए, स्नातक और स्नातकोत्तर स्तर पर डिग्री प्रदान करने के लिए अधिकृत नहीं किया गया है, ना ही मान्यता प्रदान की गई है। इसके तहत इसमें किसी भी पाठ्यक्रम के तहत डिग्री देने पर रोक लगाई गई है। यह है दैनिक भास्कर की ऑफिशियल न्यूज़। यह यह सूची यूजीसी की ऑफिशियल वेबसाइट से ली गई है। इसमें उल्लेखित है कि भारतीय शिक्षा परिषद लखनऊ, उत्तर प्रदेश से संबंधित मामला लखनऊ के जिन न्यायाधीश के संबंध में विचाराधीन है। ये भी उल्लेखित किया गया है कि ये संबंधित फर्जी विश्वविद्यालय के रूप में घोषित किए गए हैं, कोई भी उपाधि प्रदान करने के पात्र नहीं है। जनसाधारण को चेतावनी दी जाती है कि इन संस्थानों में दाखिला न लें। अब क्या कहते हैं प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय, ये देखिए यहाँ एक और खबर है। 2016 और 18 की भर्ती के तहत लेवल वन और लेवल टू के तहत चयनित शिक्षकों के दूसरे राज्यों की डिग्री व एवं अन्य document की जाँच कराएँगे। साथ ही पुलिस द्वारा जारी चरित्र प्रमाण पत्र का सत्यापन किया जाएगा। इसमें फर्जी दस्तावेज मिले तो पुलिस में एफआईआर दर्ज सहित अन्य प्रक्रिया अपनाई जाएगी। सहायक निदेशक नियुक्ति प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर। तो दोस्तों देखा आपने कि इस प्रकार अगर आप भी 2000 REET भर्ती 2016 और 2018 से संबंधित है, नियुक्ति ले ली है आपने, आपका document वेरीफाई दोबारा होगा। अगर आपकी डिग्री किसी दूसरे राज्य से है, साथ ही पुलिस वेरिफिकेशन चरित्र प्रमाण पत्र भी दोबारा लिया जाएगा। अगर आप ये पेश नहीं करते हैं तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए पीओ को अधिकृत किया गया है, तो आपको जो डेट दी है पहले आप अपने पीओ से संपर्क करें, क्या कहते हैं वो, और पीओ को document वेरीफाई भी करवाएं। भी सभी जो डीओ है वो भी निर्देश जारी कर देंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। दोस्तों, एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। धन्यवाद।